जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको तीन ऐसे संकेत बताऊंगा। बताने को बहुत सारे संकेत हैं, लेकिन यह तीन संकेत अगर गर्भवती महिला को नजर आते हैं तो उनको अवश्य ही ज्यादातर चांसेस लड़के के होते हैं। दोस्तों, लड़का लड़की के बारे में विचार करना वैसे तो ठीक नहीं है, लेकिन जिनके पहले से लड़की हैं तो वह मजबूरी में इस बारे में विचार करते हैं कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की। वैसे तो भगवान जो फल दे देते हैं उसे स्वीकार करें, लेकिन कई चांसेस ऐसे पड़ जाते हैं कि इंसान को मजबूरी में सोचना पड़ता है। मानो जिनके पहले से दो लड़की हैं, तीन लड़की हैं, तो वह पुत्र प्राप्ति के बारे में सोचने लग जाते हैं। उनको घबराहट होती है पति पत्नी को कि अब आने वाला बच्चा कौन सा होगा। तो इसी संबंध में आपको इस वीडियो के माध्यम से जानकारी दे रहा हूं और तीन ऐसे संकेत बताऊंगा, और आप ज़्यादातर ये पता भी कर लेना जिनके भी लड़का हुआ है उनको यह तीन संकेत जरूर नजर आएंगे। वैसे तो बीस संकेत होते हैं, लगभग अठारह बीस संकेत होते हैं, जिनमें से यह तीन संकेत बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। देखो, सबसे पहला संकेत है कि साइड में बच्चे का घूमना। साइड में हमेशा लड़का ही रहता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि गर्भवती महिला अक्सर पांचवें महीने के बाद, पांचवें छठे महीने के बाद यह अनुभव करें कि बच्चा किस साइड में घूमता है। बच्चा ज्यादातर आगे की तरफ रहता है या साइड में रहता है, तो यह सबसे बड़ा संकेत है। आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए। अगर बच्चा ज्यादातर साइड में रहता है, बाईं तरफ ज्यादातर बच्चा रहता है और महिला को भी उस साइड में सोने पर सुकून महसूस होता है। अगर देखो आपके गर्भ में लड़का है और वह साइड में रहता है तो गर्भवती महिला सीधी कम सो पाएगी, सीधा सोने में उसे दिक्कत महसूस होगी और वह साइड यानी करवट लेकर के सोएगी तो उसे सुकून महसूस होगा। तो आप आसानी से अंदाज लगा सकते हैं कि लड़का है। ये सबसे पहला और सही संकेत है। ये संकेत कभी भी फेल नहीं हुआ है। हमेशा लड़का साइड में रहता है और पेट में नीचे की साइड को रहता है, और लड़कियां हमेशा आगे की तरफ कलेजे के पास रहती हैं। तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। अगर यह संकेत आपको मिलता है तो आप अंदाज लगा सकते हैं कि नब्बे परसेंट आपको पुत्र के ही चांसेस रहेंगे। वैसे पुत्र प्राप्ति के लिए कई चीज़ों का ध्यान रखना जाता है। मैं हर वीडियो में आपको बताता हूं, उन चीज़ों का आप विशेष रूप से ध्यान रखेंगे तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ज़्यादातर सफलताएं आपको मिलेंगी। दूसरा संकेत, यह संकेत भी सही निकला है।
और ज़्यादातर यह संकेत जिनको लड़का हुआ है उनको 90% यह संकेत रहा है, सही रहा है कि अगर गर्भवती महिला के चेहरे पे कमजोरी आए, यह हमेशा ध्यान रखें और इसको आजमा करके देखें। अगर गर्भवती महिला के चेहरे पे कमजोरी है, बिल्कुल कमजोर चेहरा हो जाता है, तेजहीन हो जाता है चेहरा जो, सुबह सुबह जैसे आप जगेंगे तो सबसे पहले शीशे में अपना चेहरा देखें। शीशे में आप चेहरा देखेंगे तो आपको अपना चेहरा थका हुआ, कमजोर महसूस होगा। या कभी-कभी ऐसा होता है कि चेहरे पर कील मुहासे आदि निकले आते हैं, आंखों के नीचे बिल्कुल कमजोरी आ जाती है, तो यह लड़के की निशानी मानी जाती है। यह संकेत भी 90% सही निकला है। गर्भवती महिला इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें कि लड़की की पोत को चेहरे पर रौनक आती है। काफी निष्कर्ष के बाद यह पता चला है कि जब लड़की गर्भ में होती है तो चेहरे पर रौनक आती है महिला के पर, और जब लड़का होता है तो चेहरे पर कमजोरी आ जाती है। यह बहुत ही सटीक जो है संकेत है। अगर यह संकेत आपको नजर आता है तो आप अंदाज लग, कितना भी खा पी लो, कितना भी खा लो, लेकिन चेहरे पर आपकी पे रौनक नहीं आएगी, चेहरे पर कमजोरी ही रहेगी। तीसरा संकेत, एक चीज का आप ध्यान रखेंगे कि जब भी आप संतान प्राप्ति के लिए कोशिश कर रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं, तो उस समय कुछ बातों का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना होता है। अगर आप उन बातों का ध्यान रखें, उन नियमों का पालन करेंगे और खान पीन का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे तो आपको निश्चिंत रूप से ही आपकी मनोकामना पूरी होगी और लड़के की प्राप्ति होगी। कई संकेतों में यह भी देखने को मिला है कि जब डिलीवरी का समय नज़दीक होता है, जब डिलीवरी का समय नज़दीक होता है तो गर्भवती के महिला के कमर में पीछे के हिस्से में दर्द होना शुरू हो जाता है बहुत ही तेज, और पेट के निचले हिस्से पर दर्द होता है, तो ये लड़के की निशानी माना जाता है, क्योंकि लड़का जो है पेट के निचले हिस्से पर साइड में रहता है तो उसी जगह पर हलचल करता है, तो आम सी बात है, जाहिर सी बात है कि वहाँ पर दर्द महसूस जरूर होगा। और जब डिलीवरी होने वाली होगी एक दो दिन में, तो कमर पर दर्द होता है बहुत ही तेज। जब आप डिलीवरी के लिए जाएं और कमर में अगर आके में दर्द हो रहा है तो यह निश्चित रूप से उसी की निशानी होती है। अब तीसरे संकेत के बारे में मैं जानकारी दे रहा हूं। यह संकेत भी शुभ पाया गया है कि गर्भवती महिला को नींद ना आए, यह संकेत भी काफी हद तक सही निकला है कि गर्भवती महिला को अगर दिन में नींद नहीं आती है, लड़की होगी तो काफी नींद आएगी उसे, और वह लड़का होगा तो नींद उसकी खत्म हो जाती है। दिन में उसे बिल्कुल नींद नहीं आएगी, रात में भी काफी लेट तक नींद आएगी। तो ये किसी टेंशन की वजह से नहीं होता है, ये कुदरती होता है कि आपके गर्भ में पल रहा बच्चा लड़का है। महिला को सोने की कोशिश करेगी तो उसे नींद नहीं आएगी, वो कुछ ना कुछ कार्य करती रहेगी या खाती पीती रहेगी। खाने पीने का भी विशेष हुआ है, बार बार खाना, आपको बार बार भूख लग रही है, आप बार बार किचन में जा रहे हो, कुछ ना कुछ खा रहे हो, तो उसका भी संकेत मिलता है कि लड़का है। ये तीन संकेत बहुत ही सही पाए हैं, इनका रिजल्ट नब्बे परसेंट या नाइन्टी परसेंट सही निकला है। अगर आपको भी यह संकेत दिखाई देते हैं तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि अवश्य ही लड़के की प्राप्ति होगी। बाकी बहुत चीज़ों का ध्यान रखा जाता है जब भी आप संतान प्राप्ति के बारे में सोच रहे हो। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सबको पता चल सके। टेंशन दूर हो, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है।
एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, आपको उपायन पर भी विशेष ध्यान देना है, समय का विशेष रूप से ध्यान रखना है, सही समय होना चाहिए।
नमस्कार।
और साथ ही जब आप गर्भ धारण करें उस समय तिथियों का विशेष रूप से, दिन का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, तभी रिजल्ट सही मिलता है। लक्षण कोई सही नहीं होते, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। उपाय आप करेंगे, भगवान शिव की पूजा करेंगे, भगवान विष्णु की पूजा करेंगे नियमित रूप से, जो उपाय बताए गए हैं उनका पालन करेंगे तो आपको अवश्य लाभ मिलेगा। आपके मन में जो भी कामना है वह आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। प्रतिदिन भगवान शिव जी का अभिषेक प्रारंभ कर दें। प्रतिदिन आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। जिनको भी पुत्र की प्राप्ति चाहिए, पुत्र की कामना है, तो प्रतिदिन भगवान शिव जी का अभिषेक करें। भगवान कृष्ण की पूजा करें, भगवान कृष्ण को स्नान कराएं और उनके स्नान का जो जल है वह पीना चाहिए। तुलसी माता की सेवा करें नियमित रूप से, गौ माता की पूजा करें तो आपको अवश्य लाभ मिलेगा। ओम नमः शिवाय।